खलन के कारण बंध हो गया, राजमार्ग बंध होने से स्थानिय लोगों सहित 40 यात्री वहीं फस गये हैं, वहीं पहाड का एक बड़ा हिस्सा नीचे गिर गया है प्रदेश में लगतार हो रही बारिश ने मुश्किले बड़ा दी है, चारधाम यात्रा मार्ग सहित परवतिय शेत्रू में स्थानिय लोगों और पर्यटकों को बड़ी परिशानियों का जांग सामना करना पड़ रहा है प्रदेश में दो दिन से हो रही भारिबारिश के चलते कई सडकों पर आवागमन भी ठप हो गया है वही मलवा और बोल्डर आने से तीन राज्य मार्ग समेट को 116 सडके बंद हो गई है वही मार्ग सकते है